जय हिंद बच्चों। मैं Ajay Kumar Varanasi उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल nav shikshan पे स्वागत करता हूं। बच्चों ऑलरेडी मैंने आज श्रेष्ठा पेपर क्लास 9th का साइंस का वीडियो बना दिया है। अभी 11th का पेपर किसी भी बच्चे द्वारा मुझे भेजा नहीं गया है, तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा 11th वाले बच्चे ज़रूर पेपर भेज दें, उसका मुझे अच्छे से फ़ोटो खींचकर, ठीक है। और आपके कितने नंबर आ रहे हैं ज़रूर बताइएगा ताकि ये कट ऑफ का आइडिया लग सके, और अपना राज्य ज़रूर बताइएगा और डिस्ट्रिक्ट भी बताइएगा कि आप कहाँ से अपने पेपर मतलब आप रहने वाले हैं, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन कीजिएगा, मैं जल्दी एक कट ऑफ का वीडियो लेकर बच्चों आऊँगा, ठीक है। अब आइए, काफ़ी बताए हुए प्रश्न मेरे आए हुए हैं और देख रहे होंगे आप खुद भी और आप सेटिस्फाइड होंगे बच्चों, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था। तो <clears throat> ये ऐसे बच्चों जो गवर्नर जनरल अंतिम थे वो थे कैनिंग, ठीक है। ऑफिशियली जो है, क्योंकि उसके बाद वायसराय का नाम दिया गया जिसमें हमारे लॉर्ड माउंटबेटन आते हैं, ठीक है। तो इसमें अगर देखा जाए तो अंतिम गवर्नर जनरल जो थे वो सी राजा गोपालाचारी थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ब्रिटिश ही हैं, तो यहाँ पर हम जो ऑप्शंस देख रहे हैं ऑप्शंस के हिसाब से हमें लॉर्ड माउंटबेटन करना होगा। मुझे लगता है इस पर बोनस मिल सकता है, अगर नहीं होगा बोनस तो ऑप्शन 2 ही यहाँ पर बच्चों सही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 52, तो यहाँ मैच the following करें। इसमें बच्चों देखिए ऑप्शन नंबर 3 जो है वो सही है, ठीक है। रैयत का हो गया ऑप्शन 2, महल का हो गया आपका बी का 1, बीघा आपकी भूमि की माप की इकाई है, और निज जो हो गया कृषक हो गया, ठीक है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 53, इसमें है खड़ी ढलानों पर मृदा अपरदन को रोकने की सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन सी है। तो यह है बच्चों टेरेस कल्टीवेशन यानी कि वेदिका कृषि, इसका ऑप्शन नंबर 3 बच्चों सही है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 54, यह जलोढ़ मृदा में भलीभांति वृद्धि करता है और इसे उच्च तापमान, भारी वृष्टि और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। भारत और बांग्लादेश इस फसल के प्रमुख उत्पादक हैं। इस फसल का नाम बताइए। तो ये बच्चे कुछ देखिए चावल और जूट में कंफ्यूज हुए होंगे, लेकिन जो सही आंसर है वो है बच्चों जूट, ठीक है। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही है। क्वेश्चन नंबर 55 है, कौन सा कारक उद्योगों के एक स्थान को मुख्य रूप से प्रभावित नहीं करता है। देखिए नहीं करता है पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए भाई कच्चा माल करेगा, परिवहन करेगा, बाजार करेगा, सरकार कौन सी ऐसे नहीं होगा, कोई मतलब नहीं है, क्योंकि सरकार देखिए इंडस्ट्री चाहे जो हो उसके विरुद्ध में काम नहीं करती है, ठीक है। इसके बाद है क्वेश्चन 56, समुद्र के संकीर्ण तंत्रों में बांध बनाकर काम में लाई जाने वाली ऊर्जा क्या कहेंगे? ये तो ज्वारीय ऊर्जा है, टाइडल एनर्जी है। समुद्र में आपको पता है टाइडल एनर्जी बनती है, ठीक है। इसके बाद है किसान के परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए की जाने वाली कृषि। देखिए सेम प्रश्न मैंने मेरे ख्याल से 2-3 बार मैंने अभी वीडियोज़ में बताया हुआ था, सेम प्रश्न वो है बच्चों सब्सटेंस फार्मिंग यानी कि जीविका कृषि, ऑप्शन नंबर तीसरा इसका सही है। इसके बाद है प्राथमिक गतिविधियों के लिए सही कथनों की पहचान करें। ठीक है, तो इसमें से हमें सही पहचान करना है। तो ये है आपका, एक मिनट देख रहे हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 58। 58 में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर ये गतिविधियाँ प्राकृतिक संसाधनों के निष्कर्ष और उत्पादन से संबंधित है, ये सही है। मत्स्य ग्रहण और संग्रहण ये प्राइमरी सेक्टर में ही आता है, प्राथमिक गतिविधियों में आता है। फसलें, फल, सब्जी आदि उगाना ये इसमें आता है। ब्रेड का ये नहीं आएगा। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर तीसरा बच्चों सही है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 58। अब देखना 59 हमें, देखिए 59 है हमारा क्वेश्चन है, पंजाब के एक राष्ट्रवादी उस उग्रवादी समूह के सदस्यों में से एक थे जो कि याचिकाओं की राजनीति का आलोचक था, वह व्यक्ति कौन था? ठीक है, तो जो याचिकाओं की, अच्छे पॉलिटिकल, तो ये थे लाला लाजपत राय। ऑप्शन नंबर 2 बच्चों इसका सही है। ये बच्चों मैंने कई बार लाल बाल पाल के बारे में बताया है, तो ये तीन लोग थे जो कि रेडिकल ग्रुप में थे, ठीक है, और ये विरोध करते थे। क्वेश्चन नंबर 60 है आपके सामने, किस उद्देश्य के लिए इंग्लैंड की ब्रिटिश सरकार ने लॉर्ड साइमन की अध्यक्षता में एक कमीशन को भारत भेजने का निर्णय लिया? तो ये था बच्चों option number 3, to decide political future of India, Bharat के राजनीतिक भविष्य का निर्णय करने के लिए। ठीक है, इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 61। 61 है, उस कवि का नाम बताइए जिसके काव्य में प्रथाओं और पुजारियों से स्वतंत्र परमात्मा के प्रति प्रेम का वर्णन है। आज भी उसके काव्य को दलितों, वंचितों और मतलब गाया जाता है और उसकी प्रशंसा की जाती है। तो ये मेरे ख्याल से ऑप्शन नंबर 1 सही है। बच्चों देखिए कुछ जल्दी में उत्तर बनते हैं और कुछ टेढ़े प्रश्न आए हैं, मैं मानूंगा, ठीक है, तो आप आंसर बदल सकता है, तो एक दो प्लस माइनस आप लेके चलिएगा। ठीक है, इसके बाद है भारत का कौन सा भारतीय राज्य नेपाल के साथ सीमा साझा करता है? तो हमारा उत्तर प्रदेश करता है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन बच्चों इसका सही है। ठीक है, गोरखपुर वाला एरिया बच्चे जानते होंगे, उससे नेपाल सटा हुआ है। इसके बाद है लोकसभा में बहुमत प्राप्त पार्टी अथवा गठबंधन का नेता कौन? देखिए जो हमारे प्रधानमंत्री होते हैं उस गठबंधन के बहुमत के नेता होते हैं, इसलिए उनको प्रधानमंत्री बनाया जाता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर तीसरा जो है बच्चों वो सही है। नियामगिरी पहाड़ी कहाँ स्थित है? तो ये बच्चों उड़ीसा राज्य में है नियामगिरी पहाड़ी। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 65, विधायिका किसी धर्म को आधिकारिक धर्म घोषित नहीं कर सकती है, ना ही वे एक धर्म को वरीयता प्रदान कर सकते हैं। तो ये बच्चों डायरेक्ट NCERT की लाइन है और ये है संयुक्त राज्य अमेरिका USA से लिया गया है। ठीक है, इसमें देखिए ऑड वन आउट करना था तो इसको अपने हिसाब से आप कर सकते थे। ठीक है, तो जो मुझे लग रहा है इसमें जो आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर 1 होगा। आप सोचेंगे तो किसी और ऑप्शन आपका मिल सकता है, लेकिन मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर 1 सही है। क्वेश्चन नंबर 67, ठीक है, इसमें है आपका 67 में, हम हिंदी वाला रुकिए ऑप्शन देखें, एक मिनट इसको ऊपर कर दें। 67, इसमें भू उपयोग, भूमि का लाभकारी उपयोग, ठीक है। इसके बाद आपका मृदा, मृदा आपका ये बी हो जाएगा, पृथ्वी की सतह को आच्छादित करती दानेदार पदार्थ की पतली परत। जैवमंडल, जैवमंडल हमारा स्थल मंडल और ये जलमंडल और वायुमंडल के ये हो गया, ठीक है। और सैल बांध मृदा अपरदन को रोकना, तो इसलिए इसका ऑप्शन नंबर तीसरा बच्चों सही है, ठीक है। और ये तो देखिए काफ़ी बार मैंने प्रश्न बताया हुआ है कि पुर्तगाली खोजकर्ता वास्को डगामा ने भारत की समुद्री मार्ग की खोज कब की थी, तो 1498 में की थी, ठीक है। इसके बाद है जब अस्थायी बंदोबस्त परमानेंट सेटलमेंट को प्रस्तुत किया गया था तब बंगाल का गवर्नर कौन था, तो ये था आपका कर्नवालिस, ठीक है। तो 69 का बच्चों पहला ऑप्शन बच्चों यहाँ पर सही है, ठीक है। फिर इसके बाद है डैश को आधुनिक उद्योग की रीढ़ कहते हैं, तो देखिए जब से स्टील आया तो आधुनिक उद्योग उसी से बन रहा है, तो ऑप्शन नंबर 1 इसका बच्चों सही है, ठीक है। अब आइए क्वेश्चन नंबर 71 देखें। हाँ, शांति निकेतन की स्थापना इनकी दूरदर्शिता प्रयास के कारण हुआ, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ऑप्शन नंबर 2 सही है। देखिए ये तो क्वेश्चन मैंने हज़ारों बार बताया, रॉलेट एक्ट के बारे में कब हुआ और काफ़ी बार डिस्कस भी किया, तो आप जानते होंगे इसका ऑप्शन नंबर 1 बच्चों सही है, ठीक है। Who was the last Mughal emperor India, तो बहादुर शाह जफर जो है वो आखिरी अंतिम जो है मुगल बादशाह थे, ठीक है। इसके बाद है मानव निर्मित संसाधन पहचान, भाई मानव द्वारा निर्मित, तो भाई गाड़ियाँ जितनी हैं सब ऑटोमोबाइल की श्रेणी में आते हैं, तो इसका चौथा ऑप्शन है। बाकी तो भाई नेचर में अपने आप से भगवान जो है बनाया है, खनिज हो गया, भूमि हो गया, वन हो गया, अपने आप से उगते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 75 है जनसंख्या पिरामिड। हाँ, ये थोड़ा सा टिपिकल प्रश्न था कि विषय में सत्य कथनों को चयन करिए, तो यह जनसंख्या की आयु और लिंग संगठन की एक आरेखीय अभिव्यक्ति है, तो ये ऑप्शन सही है। वह बड़े शहरी क्षेत्रों की जनसंख्या वितरण प्रतिरूप को दर्शाता है, ये भी सही है। वह प्रति इकाई क्षेत्रफल के निवासियों की संख्या को बताता है, ये भी सही है। या देश के आश्रितों की संख्या बताता है, नहीं, ये गलत है, ठीक है। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर 4 बच्चों सही है। तो आपके कितने नंबर आ रहे हैं इसमें से ज़रूर बताइएगा बच्चों, ठीक है। जल्द ही मैं गणित के आंसर की भेज रहा हूँ। Thank you very much.